हाले वेरीबीडी मेटी सासक्रियास माइखिल्स माइथी किचन में सबका स्वागत आज मैं बनाने जारे चिकन करी इन नूट्रिपोर्ट विताउट लूसिंग दा नूट्रिटी वाल्यू चिकन करी नूट्रिपोर्ट में कैसे बन दाए अभी हम देख लेते चिकन करी बनाने के लिए मैंने लिया है 1 kg चिकन इसमें 1 टीस्पून अधरक लशन पेच डाल दिया 1 अब टीस्पून मिर्ची पाउडर दाल दिया 1 फ़ टीस्पून खल्दी पाउडर दाल दिया 2 टेबल स्पून देखी डाल दिया 1 फ़ टीस्पून नमक डाल दिया अभी हाथ से ही मैं इसको अच्छा से मारिनेट करेगा अभी हम खाफ अनवर के बाद मिलेगा अभी हमारा नेस्ट स्टेप में हम लोग एक फोर मेडियम साइज ओनियन में ने लिया 5 ग्रीन चिल्ली एक चोटा से पीस अद्रक छे गार्लिक क्लाउज और धनिया पता यह हम अच्छा से क्रश करेगा आपके पाफ चोपर नहीं है तो आप हाथ से भी चोटा चोटा करके काट सकता है अब थे अच्छा से प्णे चोप हो गया अभी हम यह टो माट्र भी घृष्ट करके ले लेते Reason टो माट्र माट्र मैंने लियाक त्री मीडिम साइज टोमाटर अभी टोमाटर भी में अच्छा से घृष्ट करके लें लेती हूं अब इक हम कुकिंग शुरू कर लेते हैं स्विचोन गिया यह हम सोते मोड में करने जा रहे हैं सोते मोड है 10 मिनिट्स इसमें मैं 2 टेबल स्पून कुकिंग ओल डाल दिया यह तेल गरम करने के लिए हम इंदसार करेगा तेल गरम हो गया इसमें मैं 1 फॉर्थ टीजपून जीरा डाल दिया जीरा हलका से फ्राई होने के बाद 1 इंच डाल चीनी डाला दो चोटा इलाची डाला चार लोंग डाला दो वे लीप डाला अब हम इसको टू मिनिट्स बिक्स कर लेते हैं जीरा ओप्शनल है यूशली साउथ इंडियन्स नौनमेच करी में जीरा यादा यूस नहीं खरता है अभी में यह लेशन ओनियन्स भारी मुझी दनिया अध्रक सब क्रच करके रखा हुआ डाल दिया अध्रक लेशन पेस्ट अभी हम नहीं डालेगा क्योंकि यह क्रेश किया हुआ यह मिक्चर में अलड़ी अध्रक और लेशन है अभी इसको अच्छा से हमको बूना है तिले टेम इट बिकम बून भूर्ड अलका से गोल्डन ब्रॉर्ड हमारा ओनीयन कका मिक्चर फ्र्ट हो गया अभी मैस में लटाए वानफ टीस्पून हल्दी पावडर डाला अब टीजपून मिर्ची पाउडर डाला वो भी खाश्मीरी मिर्ची क्योंकि हम ग्रीन चिली डाला इसलिए ज्यादा चिली पोटर का ज़रूरत नहीं एक मिनिट के लिए हम इसको सोटे करते एक मिनिट हो गया अभी मैं इसमें एक क्रस्ट टो मोटर डालने जा रहे अभी मैं आप टीजपून डाले शौल्ट बाद में टेस्ट करके देखने के बाद अगर जरूरत पढ़ेगा तो तो फिर हम डालेगा ए टो मोटर अच्छा से के हमको इसको अभी मिक्स करना है हमारा सौट É나ason DC 10 मिनित्स खात्म हो गया अभी वाम मोड में आ गया इसलिए इसमें चिकन डालने जारे आप लोग देख सकता है मैं इसमें एक ट्रॉप भी पानी नहीं डाला आभी मैं इसको बेंद करने जारे बेंद करने के लिए हमको इस थरफ हमारा तरफ इसको क्लोज करना है उसके बाद अगर अभी ये वेंड मोड में वेंड मोड में कभी नहीं रखना वेंड मोड में रखने छे इसका ग्यास पूरा बाहर चले जाया इसलिए क्लोज करने के बाद हमेशा इसको सीलिंग मोड में लगाना सीलिंग बोर्ट इसका ओर नीचे जो डिप्रेशन है ओई जगा अभी मैं इसको चिकन करी में प्रस कर रहे हैं 16 मिनिट्स में हमारा चिकन करी बन जाएगा हमको अभी इसके पास खड़े होने का कोई जो दूरत नहीं 16 मिनिट्स के बाद फिर घम आएगा इसका स्टीम पूरा ठंडा हो गया कोल के देख लेते अब लोग देख सकता है मैं एक ट्रॉप पानी भी नहीं डाला लेकिन चिकन का फानी निकलके यह अच्छा से फग गया इसका अंदर का यह पोट निकालके हम पाघर रेख सकता है अभी हम इसको डिशोट करते हैं थोड़ा से दनिया पता जालके मैं इसको गार्णिश करने जा रहे हैं न्यूट्रिपोट में हमारा चिकन करी तयार हो गया अगर आपको अभी नहीं खाना है आप सुबह चिकन करी बिनाया और उसके बाद शाम को यूज करने चाहते है तो वाम मोड में चोड़के अब लोग जा सकता है और शाम त अच्छा लगा तो लाइक करना शेयर करना अब तक सब्स्राइब नहीं किये तो सब्स्राइब करना और एक वीडियो के साथ मैं जल्दी आजाओंगी तब तक के लिए अलवीदा